हेलो, Rajasthani Rekha ki Rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
आम का सीज़न लगभग ख़त्म ही होने वाला है, तो आज मैं आपके साथ एक लास्ट आम की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये मैंने दो आम लिए, आम को मैं छील के तैयार कर लेना है। ये देखिए नाइफ से बड़े आराम से छील के तैयार हो जाते हैं। आप चाहे तो इसका पल्प निकाल के यूज़ कर सकते हैं। इस रेसिपी को आप लास्ट तक देखिए, आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और आप कमेंट करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। इसी तरह हमें दोनों आम को छील के तैयार कर लेना है और अब हम इस आम को ऐसे काट के तैयार कर लेंगे। मैं ये दो आम से बना रही हूँ, आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं आप उस हिसाब से सारे आम तैयार कर सकते हैं। ये देखिए आम हमारे तैयार हो चुके हैं। इसे हम मिक्सी के जार में डालेंगे और इसे बिल्कुल फाइन पीस के तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमारा मैंगो पल्प तैयार हो चुका है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। एक कढ़ाई रखेंगे गैस पे, गैस ऑन कर देंगे और अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। मैं एक लीटर दूध से बना रही हूँ। एक लीटर दूध में दो आम काफ़ी है, तो आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं आप उस हिसाब से सारी चीज़ें ले लीजिए। जब तक दूध गर्म हो रहा है तब तक हम एक काम और कर लेते हैं। एक कटोरी में हल्का गुनगुना दूध लेंगे और इसमें हमें कस्टर्ड पाउडर ऐड करना है। मैं इसमें दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर ऐड कर रही हूँ। इसे बिल्कुल पतला सा बनाऊंगी। अगर आपको ये रेसिपी गाढ़ी पसंद है तो आप इसकी जगह तीन से चार चम्मच कस्टर्ड पाउडर इसमें ऐड कर सकते हैं। ये देखिए दूध में उबाल आना शुरू हो चुका है। जैसे ही दूध में उबाल आ जाएगा हम इसे एक बार चला लेंगे और अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बनके तैयार होती है। आप एक बार ट्राई करके देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। इसमें मैंने छः चम्मच चीनी ऐड की है। आपको जितना मीठा पसंद हो या आम आपके जितने मीठे या खट्टे उस हिसाब से चीनी कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। ये देखिए चीनी को हमें घुलने तक पकाना है, उससे ज़्यादा नहीं पकाना है। चीनी हमारी घुल चुकी है। अब हमने जो कस्टर्ड पाउडर का घोल बना के रखा है उसे एक बार चला लेंगे और इसे हमें दूध में ऐड करना है। एक हाथ से हमें दूध को चलाते रहना है और एक हाथ से कस्टर्ड पाउडर के घोल को डालते रहना है, नहीं तो इसमें लम्स बन जाएंगे। ये देखिए इस तरह से हमें कस्टर्ड पाउडर को इसमें ऐड कर देना है और कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद तीन से चार मिनट के लिए हमें इसे और पकाना है। ज़्यादा नहीं पकाना है, तीन से चार मिनट में ये मीडियम थिकनेस का हो जाएगा। अगर आपने कस्टर्ड पाउडर ज़्यादा यूज़ किया है तो ये और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा।
अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे। आधा घंटा हो गया है और हमारा ये मिक्सचर रूम टेम्परेचर पे आ गया है। अब हमने जो mango का पल्प बना के रखा है वो इसमें ऐड करेंगे। Mango का पल्प हमें गर्म दूध में ऐड नहीं करना है, नहीं तो दूध फट सकता है। दूध को ठंडा करने के बाद ही हमें इसमें mango पल्प ऐड करना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। ये देखिए मैं विस्कर से कर रही हूँ ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए और इसमें कहीं भी आम एक जगह ना रहे। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे जिसमें हमें फ्रिज में इसे रखना है। अब हम इसे पाँच से छः घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। पाँच से छः घंटे हो गए और हमारा mango कस्टर्ड अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें थोड़े से कटे हुए आम डाल देंगे। अगर आपको आम पसंद है तो आप इसमें आम ज़्यादा क्वांटिटी में भी डाल सकते हैं। ये देखिए, हमारा mango कस्टर्ड तैयार हो चुका है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। ऊपर से थोड़े से कटे हुए पिस्ता, बादाम और थोड़े से कटे हुए आम डाल देंगे। जब हम mango कस्टर्ड खाते हैं और उसमें जो mango का बाइट आता है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अगर आपको पसंद है तो आप इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में भी mango डाल सकते हैं। और ये हमारा mango कस्टर्ड तैयार है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।
आज हम mango मिल्कशेक बनाएँगे। इसको बनाना तो बहुत आसान है, लेकिन आज हम इसे एक बिल्कुल यूनिक तरीके से बनाएँगे। इसे ये दिखने में भी अच्छा लगेगा और पीने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। ये मैंने दो अल्फांसो आम ले लिए, इसको हमें छील लेना है। आप कमेंट करके बताइए कि आप mango शेक कैसे बनाते हैं और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, ज़रूर बताना। ये देखिए, इसी तरह मैं दोनों mango को छील के तैयार कर लेना है। ये एक आम छिल गया और दूसरे को भी हम इसी तरह छील लेंगे। अब हमें आम को काट लेना है। ये देखिए, इस तरह से काट लेना है, गुठली को हमें साइड में रख लेना है। ये देखिए, मैंने दोनों आम काट के तैयार कर लिए। अब हम इसमें से एक पीस को हम छोटा छोटा टुकड़ों में काट लेंगे। उसे हम शेक के ऊपर लगाएँगे तो वो थोड़ा दिखने में अच्छा लगेगा और जब शेक में आम मुँह में आता है तो वो भी अच्छा लगता है। तो इसे हम बिल्कुल बारीक काट के तैयार कर लेंगे और इसे हम साइड में निकाल लेंगे। आप चाहे तो ये स्टेप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन जब आम मुँह में आते हैं तो बहुत टेस्टी लगता है। आप एक बार इस तरीके से शेक बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा।
कटे हुए आम को हमने अलग निकाल लिया है और जो बाकी का आम बचा हुआ उसे हम बड़े बड़े टुकड़ों में काट के तैयार कर लेंगे। उसे हमें बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है, वो तो मिक्सी के जार में पिसेगा तो वो आराम से पिस जाएगा बड़े पीस भी। ये देखिए मैंने दोनों आम को काट के तैयार कर लिया है। अब हम इसे मिक्सी के जार में डालेंगे। अगर आपके पास ये शेक बनाने वाला जार नहीं है तो आप ग्राइंडर जार में भी इसको पीस सकते हैं। पहले हमें सिर्फ आम को पीसना है, दूध हम इसमें बाद में ऐड करेंगे। ये देखिए हमने इसको दरदरा सा पीस लिया। अब हम इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे, ज़्यादा दूध हमें अभी इसमें नहीं ऐड करना है। और अब हम इसमें से थोड़ी सी प्यूरी साइड में रख लेंगे और बाकी में हम दूध मिक्स कर देंगे। तो मैं तीन गिलास शेक बना रही हूँ तो मैं इसमें दो गिलास दूध ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा दूध हमने पहले ऐड किया है और थोड़ा सा हम इसमें आइस क्यूब भी ऐड करेंगे तो ये तीन गिलास जूस हमारा बनके तैयार हो जाएगा। अब हम इसमें तीन चम्मच चीनी ऐड करेंगे। आप चीनी अपने हिसाब से कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अगर आपके आम मीठे हैं तो आप उसमें चीनी कम ऐड कर लीजिए, आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप चीनी ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। ये देखिए हमारा शेक बनके तैयार हो गया है। आप चाहे तो इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। मैं इसे थोड़ा सा यूनिक तरीके से सर्व कर रही हूँ। तो ये हमने जो प्यूरी पहले निकाल के रखी वो एक कप में डाल देंगे और कप को हम ऐसे घुमाते हुए चलाएंगे ताकि ये प्यूरी पूरे कप में लग जाए। इसे जो हम शेक बनाएंगे वो दिखने में अच्छा लगेगा। ये देखिए पूरे कप में हमने सेट कर लिए। अब हम इसमें आइस क्यूब ऐड करेंगे। आपको जितना ठंडा शेक पीना आप उस हिसाब से इसमें आइस क्यूब ऐड कर सकते हैं। और अब हमने जो शेक बना के रखा है वो इसमें डालेंगे। अब हम इसके ऊपर थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट डाल देंगे। आपको इसमें जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं और अगर आपको ड्राई फ्रूट पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ी सी हम इसके ऊपर टूटी फ्रूटी ऐड कर देंगे, इससे ये दिखने में ज़्यादा अच्छा लगेगा और जब टूटी फ्रूटी मुंह में आती है तो भी अच्छी लगती है। अब हमने जो आम काट के रखे थे वो इसमें ऊपर से डाल देंगे। ये देखिए हमारा mango का मिल्क शेक तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करना और शेयर करना। आप इसे एक अलग तरीके से भी सर्व कर सकते हैं। ये देखिए मैंने ग्लास लिए, ग्लास में हम शेक डालेंगे। ये हम नॉर्मल शेक बना रहे हैं, इसमें हम आइस नहीं डाल रहे हैं। ऊपर से कटे हुए ड्राई फ्रूट डाल देंगे, टूटी फ्रूटी डाल देंगे और थोड़े से कटे हुए mango डाल देंगे। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर रोज़ एक नई रेसिपी देखने को मिले। और आपको कोई और रेसिपी देखनी है तो आप कमेंट करके बताइए, मैं आपके साथ वो रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।
आज हम आम की एक मज़ेदार रेसिपी बनाएँगे। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, आप एक बार बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। ये मैंने दो आम लिए हैं, आम के ऊपर का पार्ट है वो हम हटा देंगे और इसे बीच में से काट लेंगे। जैसे हम अक्सर खाने के लिए आम को काटते हैं, बिल्कुल वैसे ही इसको काट लेना है। आप चाहे तो इसे छील के भी तैयार कर सकते हैं, लेकिन छीलने में बहुत टाइम लग जाएगा। ये बिल्कुल आसान तरीका है, इससे आम का पल्प बहुत जल्दी निकल जाएगा। ये देखिए, मैंने इसी तरह दोनों आम को काट के तैयार कर लिया है।
आपको आम की कौन सी रेसिपी ज़्यादा पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताना। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें इस पल्प को डाल देंगे। पल्प हमें चम्मच से निकाल लेना है और चम्मच से बड़े आराम से ये पल्प निकल के तैयार हो जाता है। अगर हम mango को छील के काट के फिर करते हैं तो उसमें बहुत सारा टाइम लगता है। ये बिल्कुल आसान तरीका है, आप एक बार ये ट्रिक ज़रूर फॉलो कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। इसी तरह मैं सारा पल्प निकाल लेना है और जो इसकी गुठली है उस पर भी हम चम्मच को ऐसे करेंगे तो उसका भी पल्प पूरा निकल जाएगा। अगर आप कोई और रेसिपी बना रहे हैं उसमें आपका आम का पल्प चाहिए तब भी आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मैंने सारा पल्प तैयार कर लिया है। मैंने इसमें जूस वाला बड़ा जार यूज़ किया। अगर आपके पास मिक्सी का छोटा जार है तब आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए इसी तरह हम गुठली का पल्प निकालेंगे ताकि हमारा पल्प बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। सारा पल्प तैयार है। अब हम आगे की तैयारी करते हैं। ये आम मीठे हैं तो मैंने इसमें चीनी कम यूज़ की। अगर आपके आम खट्टे हैं तो आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। आप अपने टेस्ट के हिसाब से चीनी कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें चार चम्मच चीनी ऐड की है और थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड करेंगे और इसकी एक प्यूरी बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमारी आम की प्यूरी तैयार है। अब हम इसमें दही डालेंगे। ये मैंने 250 ग्राम दही लिया है, गाढ़ा दही है। तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास दही पतला है तो आप पानी उसमें ऐड मत कीजिए, वो जब हम मिक्सी में चलाएंगे तभी पतला हो जाएगा। और इसे हम फाइन पीस के तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमारी आम की लस्सी तैयार है। ये लस्सी पीने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप एक बार ये रेसिपी ट्राई करके देखिए। अगर आप आम का शेक पी पी के बोर हो गए तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। अब हम इसे ग्लास में सर्व कर लेते हैं। मेरी दो आम से पाँच गिलास लस्सी बन के तैयार हुई है। आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं आप उस हिसाब से सारी चीज़ें मेजर करके ले लीजिए। अब हम इसके ऊपर थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डाल देंगे। अगर आप टूटी फ्रूटी की रेसिपी देखना चाहते हैं तो कमेंट करके बताइए, मैं आपके साथ वो रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। बच्चों को टूटी फ्रूटी बहुत पसंद होती है। अगर आपके पास है तो आप ज़रूर ऐड कीजिए, नहीं है तो आप कमेंट करके बताइए, मैं आपके साथ टूटी फ्रूटी की रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। ऊपर से थोड़ा सा कटा हुआ आम डाल देंगे, इससे ये दिखने में ज़्यादा अच्छा लगेगा। और जब आम के टुकड़े मुंह में आते हैं तो स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। ये हमारी आम की लस्सी तैयार है। अगर आपके घर पे अचानक मेहमान आ जाए तब भी आप ये लस्सी बना के तैयार कर सकते हैं।
ये मैंने पाँच गिलास लस्सी बना के तैयार कर ली है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करना, फैमिली एंड फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।
अगर आप गर्मियों के लिए स्पेशल कोई मज़ेदार रेसिपी ढूंढ रहे हैं तो ये रेसिपी आपके लिए आज हम mango शेक बनाएँगे। इसे हम बिल्कुल अलग तरीके से बनाएँगे और ये पीने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आप अलग तरीके से mango शेक बनाना चाहते हैं तो ये रेसिपी आपके लिए यहाँ पे मैंने चार आम लिए, इनका हम छिलका हटा के तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे मीठे आम लिए। अगर आपको लग रहा है कि आम खट्टे हैं तो आप उसमें चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले हमें आम को छील के तैयार कर लेना है। ये देखिए नाइफ से इस तरह से छीलेंगे तो आम हमारा आसानी से छील के तैयार हो जाएगा। इसी तरह हमें सारे आम को काट के तैयार कर लेना है। इसी तरह हम सभी आम को छील के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए सारे आम छील के तैयार हो चुके हैं। अब हम इन्हें बीच में से काट लेंगे और आम के बीज है वो साइड में कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हम आम को काट लेंगे ताकि इसकी गुठली भी साइड में रह जाए, वो कटे नहीं और आम का पल्प अलग हो जाए। ये देखिए इस तरह से हमें आम को काट लेना है और इसमें से हमें एक पीस बचा के रख ताकि हम उसे बाद में गार्निश के लिए यूज़ कर सकें। और ये देखिए सारे आम कट के तैयार हो चुके हैं तो इसे हम मिक्सी के जार में डाल देंगे। पहले हमें आम ही डालना है मिक्सी के जार में, उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे। एक पीस का मैंने यहाँ पे बचा के रख लिया, इसको साइड में रख देंगे। और मैंने यहाँ पे इसमें एक कप ठंडा दूध ऐड किया। ठंडा दूध ऐड करेंगे इसमें और थोड़ा सा ही दूध हमें ऐड करना है ताकि हमारे आम है वो आसानी से पिस सके। और इसमें हम चीनी डाल देंगे, अगर आम खट्टे हैं तो आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। और ये देखिए आम की प्यूरी तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें ठंडा दूध ऐड कर देंगे। आपको जितना गिलास ये सेक बनाना है आप उस हिसाब से इसमें दूध ऐड करके मिक्सी को एक बार चला लीजिए। और ये देखिए हमारा मज़ेदार सा आम का शेक तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे सर्व करेंगे। मैंने यहाँ पे चिया सीड लिए थे, इनको दो घंटे के लिए भिगो के रख दिया था और ये देखिए फूल के तैयार हो चुके हैं। चिया सीड खाने में बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं, तो अगर आपके पास है तो आप इसे ज़रूर डालिए। इससे आम के शेक का टेस्ट भी अच्छा आता है और ये हेल्दी भी है, तो है तो आप इसमें ज़रूर ऐड कीजिए। और अब हम इसमें mango शेक ऐड कर देंगे। ऊपर से गार्निश के लिए थोड़े से चिया सीड हम इसमें और ऐड कर देंगे। साथ में जो हमने आम का पीस बचा के रखा था उसके छोटे-छोटे टुकड़े करके वो भी इसके ऊपर गार्निश के लिए डाल देंगे। इससे एक तो जो मुंह में आम का बाइट आता है वो खाने में और पीने में दोनों में अच्छा लगता है। तो इस तरह से आप छोटे-छोटे टुकड़े करके आम के इसके ऊपर डाल दीजिए और साथ में हम इसमें थोड़ी सी टूटी फ्रूटी ऐड कर देंगे। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बच्चों को टूटी फ्रूटी बहुत पसंद होती है। और ये लीजिए हमारा मज़ेदार सा आम का शेक तैयार हो चुका है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, फैमिली एंड फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आप कोई और रेसिपी देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपके साथ वो रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी।
अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ। अगर आप बिना गैस जलाए सिर्फ पाँच मिनट में आम की मज़ेदार आइसक्रीम बनाना चाहते हैं तो ये रेसिपी आपके लिए आइसक्रीम खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये आइसक्रीम कैसी लगी। तो यहाँ पे मैंने चार आम लिए, उनको अच्छे से धो के छील के काट के तैयार कर लिया है। आम का एक पीस हम बचा के साइड में रख देंगे और बाकी को हम मिक्सी के जार में डाल देंगे। साथ में हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे चार चम्मच चीनी ऐड की है। आम ज़्यादा खट्टे नहीं थे तो चीनी मैंने कम यूज़ की। अगर आपको लग रहा है कि आम खट्टे हैं तो आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे काजू बादाम। यहाँ पर मैंने 10 से 15 काजू लिए और 10 से 15 बादाम लिए। इसमें ये काजू बादाम बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन इससे एक अच्छा सा टेक्सचर आता है आइसक्रीम में तो मैंने डाला, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। साथ में हम इसमें आधा कटोरी मलाई ऐड करेंगे और आधा कटोरी दूध ऐड कर देंगे। आप चाहे तो मलाई स्किप कर सकते हैं, सिर्फ दूध से भी इसका एक पेस्ट बना के तैयार कर सकते हैं। मलाई से थोड़ा सा इसका जो फ्लेवर है वो क्रीमी क्रीमी सा आएगा, इसीलिए मैंने यहाँ पे मलाई ऐड की है। और ये देखिए हमारा क्रीमी सा बैटर बन के तैयार हो गया है। आप इस टाइम इसे चेक कर सकते हैं, अगर आपको लग रहा है कि चीनी कम है तो आप इसमें चीनी डाल सकते हैं। तो अब हम इसे मोल्ड में भर के तैयार कर लेंगे। मेरे पास यहाँ पे आइसक्रीम मोल्ड है तो मैं इसमें भर के तैयार कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे किसी ग्लास में भर सकते हैं या फिर किसी कंटेनर में भी भर के रख सकते हैं। आप अगर इसे आइसक्रीम स्टिक लगाना चाहते हैं तो आप डिस्पोजल कप में भर लीजिए और उसमें आइसक्रीम स्टिक लगा दीजिए, वो भी आपकी आइसक्रीम बन के तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने आइसक्रीम को इसमें भर दिया और अब हम इसके ऊपर ये स्टिक लगा देंगे। इस तरह से हमें स्टिक लगा देनी है और इसे फ्रीज़र में रख देना है सात से आठ घंटे के लिए। बाकी के बचे हुए मिक्सचर को हम एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे मिट्टी का बर्तन लिया है, इसमें इसे ट्रांसफ़र कर देंगे और बाकी के बचे हुए मिक्सचर को हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप चाहे तो इसे किसी कटोरी में भी सेट कर सकते हैं या फिर किसी ट्रे में, जो भी बर्तन आपके पास अवेलेबल हो आप उसमें डाल के इसे फ्रीज़र में जमा के तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने पूरा मिश्रण दो बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया और अब हम इसे फॉइल पेपर से कवर कर देंगे। आप चाहे तो इसे किसी क्लिंग रैप से या फिर पॉलीथीन की थैली से भी कवर कर सकते हैं। जो हमने आम का पीस बचा के रखा था वो हम इसके ऊपर डाल देंगे। उसमें नहीं डाला क्योंकि उस आइसक्रीम को हम ऐसे ही खा लेंगे और इसमें जब ये आम के बाइट मुंह में आएंगे तो ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो मैंने यहाँ पे आम दोनों बर्तनों में डाल दिए और अब हम इनको थोड़ा सा अंदर की तरफ प्रेस कर देंगे ताकि अंदर भी इसमें पूरी आइसक्रीम में हमारे आम के बाइट आए और जो बचे हुए हैं उन्हें हम इसके ऊपर डाल देंगे गार्निश के लिए। तो ये हमारा आइसक्रीम का मिक्सचर तैयार हो गया है। इसे फॉइल पेपर से कवर करके सात से आठ घंटे के लिए फ्रिज में फ्रीज़र में रख देंगे तो ये आराम से सेट हो जाएगी। जब भी आपको आइसक्रीम खानी हो तो आप इसे सात से आठ मिनट पहले निकाल लीजिए, उसके बाद ही इसका जो टेक्सचर है वो बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा और उससे के बाद आप इसे आराम से खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दोनों बर्तनों को फॉइल पेपर से कवर कर दिया और यहाँ पे सात से आठ घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दिया। सात से आठ घंटे में हमारी आइसक्रीम जम के तैयार हो जाएगी। ध्यान रखना है कि आपको फ्रीज़र का जो टेम्परेचर है वो हाई पे कर देना है, तब ये आइसक्रीम जल्दी से सेट हो जाएगी। तो ये हमारी आइसक्रीम तैयार है और अब हम इसे निकाल लेंगे। तो जो हमने मोल्ड में डाली है उसे हमें पानी में डाल देना है थोड़ी देर के लिए, ताकि जो आइसक्रीम है वो अपनी जगह छोड़ दे। तो मैंने यहाँ पे एक बड़े बर्तन में पानी ले लिया और इसे कुछ सेकंड के लिए पानी में रखेंगे ताकि ये थोड़ा सा गर्म हो जाए और आइसक्रीम को हम आसानी से निकाल पाए, नहीं तो ये नहीं निकलेगी। तो ये देखिए एक मिनट के लिए मैंने रखा था और अब हम इसे हल्का सा घुमाते हुए निकालेंगे और ये देखिए हमारी क्रीमी सी आइसक्रीम बन के तैयार हो गई है। इसी तरह हम बाकी की सारी आइसक्रीम निकाल के तैयार कर लेंगे। और जो हमने मिट्टी के बर्तन में आइसक्रीम जमाई थी उसे हमें सात से आठ मिनट के लिए छोड़ देना और उसके बाद आप इसे निकालेंगे तो ये आराम से तैयार हो जाएगी, खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अभी ये थोड़ी सी कड़क लग रही होगी, लेकिन जब आप सात से आठ मिनट के लिए छोड़ देंगे तो इसका एक क्रीमी सा टेक्सचर आ जाएगा और वो आइसक्रीम खाने में बहुत टेस्टी लगेगी। तो लीजिए, तैयार है हमारी झटपट से आम की आइसक्रीम। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आप कोई और रेसिपी देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपके साथ वो रेसिपी भी ज़रूर शेयर करूँगी। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।